हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो हम लोग देखेंगे अगर आप इंस्टाग्राम आईडी का Password Bhul Gaye हैं तो कैसे पता करें, कैसे उसको रिकवर करें। तो इंस्टाग्राम आईडी का Password रिकवर करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल पर जो इंस्टाग्राम एप्लीकेशन है उस एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। तो चलिए, मैंने मेरा मोबाइल फ़ोन से इंस्टाग्राम एप्लीकेशन ओपन कर ले रहा हूँ। आपका जो इन अकाउंट है इंस्टाग्राम का, ठीक है, अगर आपका आईडी इसमें लॉग आउट है, मतलब लॉगिन नहीं है, तो इस टाइप का इंटरफेस आएगा। अगर आपके केस में जो आपका जो आईडी है वो लॉगिन है पहले से ही, तो उसके लिए प्रोसेस अलग है, तो उसके लिए सेटिंग्स ऑप्शन में जाके चेंज Password कर सकते हैं आप, ठीक। तो चलिए, यहाँ पर जो ये फॉरगॉटन Password दिखा रहा है, तो लॉगिन के नीचे इस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। फॉरगॉटन Password के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। देन यहाँ पर देखिए फाइंड योर अकाउंट आ रहा है और आपका इंस्टाग्राम आईडी क्रिएट करते समय जो आपका जो जिस ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर से आपने क्रिएट किए थे, तो उस ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर आपको याद होना चाहिए, ठीक है। या तो फिर आप इंस्टाग्राम का यूज़र नेम भी अगर आपको याद है तो यूज़र नेम से भी आप यहाँ पर कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको याद नहीं है तो आप किसी आपके जो फ्रेंड है उनसे पूछिए, मतलब जिसको आप इन, आपके इंस्टाग्राम से पहले मैसेज किए होंगे, ठीक है। तो आप एक बार पूछिए कि हमारा जो आईडी से आप तुमको जो मैसेज किए हैं उसका मेरा यूज़र नेम क्या है, ठीक है, वो बता देगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरा इंस्टाग्राम आईडी पे जो रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस है वो ईमेल एड्रेस यहाँ पर टाइप कर दे रहा हूँ। अगर आप मोबाइल नंबर रजिस्टर किए थे उस टाइम लॉगिन करते वक्त मोबाइल नंबर से भी ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए, मैंने यहाँ पर मेरा ईमेल एड्रेस टाइप कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मेरा ईमेल एड्रेस टाइप कर दिया और देन यहाँ पर देखिए कंटिन्यू बटन है, इस कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर दे रहा हूँ। कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आएगा और आपका जो मेल आईडी है, जीमेल है मेरा, मैंने जीमेल आईडी दिया है, तो उस मेल पे एक कोड जाएगा, वेरिफिकेशन कोड, ठीक है। वो कोड को यहाँ पर एंटर करना होगा। तो चलिए, मैंने मेरा जीमेल एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मेरा जीमेल एप्लीकेशन ओपन कर लिया और यहाँ पर देखिए फर्स्ट में मेरा इंस्टाग्राम से एक मेल आ गया है और इसमें एक कोड लिखा आ रहा है, ठीक है। ये मेरा कोड है फाइव थ्री थ्री सिक्स सिक्स। ये कोड को यहाँ पर टाइप करना होगा। सो फ्रेंड्स, मैंने ये कोड टाइप कर दिया। देन यहाँ पर देखिए कंटिन्यू बटन है, इसके ऊपर क्लिक कर दे रहा हूँ। देन फ्रेंड्स, यहाँ पर एक पॉपअप आ रहा है कि अगर आपका जो जो लॉगिन एंड क्रीडेंशियल्स है ये अगर आप सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सेव बटन के ऊपर क्लिक करना होगा, ठीक है। मतलब सेव हो जाएगा ऑटोमेटिक, आपको दोबारा लॉगिन करने के लिए टाइप नहीं करना पड़ेगा ये जो Password है, कोड है, ठीक है। तो मैंने सेव बटन के ऊपर क्लिक कर दे रहा हूँ।
सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर आ रहा है कि क्रिएट ए न्यू पासवर्ड, ठीक है। अगर आप नया पासवर्ड अगर आप सेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एक नया पासवर्ड सेट कर दे रहा हूँ, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एक नया पासवर्ड टाइप कर दिया और then यहाँ पर जो कंटिन्यू बटन है इसके ऊपर आप क्लिक कर दे रहा हूँ। सो फ्रेंड्स मेरा इंस्टाग्राम पे नया पासवर्ड सेट हो चुका है और मैंने पासवर्ड भूल गया था, ठीक है। उस वो, वो जो पासवर्ड फॉरगेट पासवर्ड करके उसको रिकवर भी कर लिए हैं। तो ये छोटी सी जानकारी आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अच्छे रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।